नमस्कार में तरों, MB Technical Group में आपका स्वागत है, आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने गुम Android फॉन को कैसे लोकेट कर सकते हैं, उस पर रिंग दे सकते हैं, उसे लोग कर सकते हैं, या उसका डाटा एरेज कर सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, हमारे फॉन पर सेटिं अप्सें में, सिकुर्टी के अंतरगत, डिवाइस एडिमिट्रिट्रेटर में, Android डिवाइस मेनेजर, बाइड डिफॉल्ट ऑन रहता है, जो मैं यह पर्मिट करता है, कि एगर हमारा फॉन गुम हो जाए, तो हम उसे कैसे लोकेट कर सकते हैं, Android डिवाइस मेनेजर की मदद आपने अपने फॉन को रेश्टर्ट किया हुआ है, यहां email id डाले, password डाले, इसे डालते हैं, आपको message आएगा, allow Android device manager to use location data, उसे accept करने, accept करते ही, आप लोग इन हो जाएंगे, यहां Android device manager, में में लोग इन हो गया हूँ, इसने मेरे फॉन को, रेश्टर्ट फॉन को दिखा कर पाएगा, जब आपके गुम फॉन पर, location option on होगा, यह देखे, location option on है, तो यह बता देगा, कि location is turned off, और अगर वो on होगा, location option, तो यह मेरे फॉन को, locate कर देगा, यह देखे, मेरे गुम फॉन का, location option on था, तो इसने बता दिया है, कि मेरे फॉन कहाँ पर है, location देदी है, इस circle के, इस area के अंदर ही, मेरा गुम फॉन कहीं पर है, इस circle इतना छेटर फल है, जिसके अंतरगत मेरा फॉना, इस इलाके में कहीं पर होना चाहिए, इसके लावा, आप इस android device manager की मदद से, इस पर ring भी कर सकते हैं, log भी कर सकते हैं, और data, अपना erase भी कर सकते हैं, तो मैं यहाँ रिंग दे रहा हूं, यह 5 मिनिट तक रिंग आपको अपने phone के power button को press करना पड़ेगा, यह 5 मिनिट तक ring दे रहा है, यहाँ तक अगर आपका phone silent है, तब यह ring देगा, आपका phone अगर silent mode में है, तो भी यह ring 5 मिनिट तक ring देता रहेगा, दूसरा option है इसमें log का, अगर आपने किसी कारण बस अपने phone पर कोई किसी बरकार क कोई भी lock नहीं लगा है, यानि pattern lock या password लोग नहीं लगा है, तो आप यहाँ से lock पर click करके, तुरंत उसका एक नया password बना सकते हैं, नया password बनाए, confirm करें, नीचे रिगबरी message और phone number optional है, यह लिख भी सकते हैं, या आप नहीं भी लिख सकते हैं, यह lock करते ही, आपके phone पर आपके phone को दुबारा lock करने के आव सकता नहीं, पहले से उसमें एक lock लगा हुआ है, जैसे कि नीचे message में दिया है, इसमें तीसरा option है, erase का, अगर आपका phone फिर भी नहीं मिल पाता है, तो आप अपना confidential data यहाँ, erase button पर click करके, delete कर सकते हैं, यह आपका phone ना मिले, जैसे आप erase पर click करेंगे, यह आपका, यह erase पर click करते ही, यह आपके phone को factory default पर reset कर देगा, factory setting पर reset कर देगा, यह तभी करें जब आपका phone ना मिले, इन सब कारवाईयों में भी Google Android device manager की limitation है, आपका phone जब online होगा, यानि internet से connected होगा, तभी आप यह सब कारवाई कर सकते हैं, अन्य था, अगर दीवी जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो हमारी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, धन्यवाद,